तो है यूटीब फैमले गूड मॉनिंग और वेलकम बैक टो मैं यूड वीडियो तो होफ़ले आस्वाच्छे होंगे तो गाइस अभी टाइम हो रहे सुबिक के नौ और गाइस आज मैं काफी जादा एक्साइटीड हूँ विकोज आज वह चीज आगई है जिसका मैं बहुत टाइम से इंतिजार कर रहा था मतलब पूरा वन मंस का वेट करने के बाद फाइनली वह आ गई है तो आज हम करने वाले हैं उसकी अन्बोक्सिंग तो अभी हम आये थे पार्क में विकोज हमें चीज़े था एक प्लग जो क को मिल गया बढ़िया हो गया सच्छे में गाइस बहुत एक्साइटमेंट हो रही है अब चलते है फटावट और ले के आते हैं इस चीज को काफी बहारी है वैसे वह आप देख लेना और मेरे साथ है प्यूश प्यूश करेगा अन्बॉक्सिंग हमारे साथ आज अज अग यह देखो यह हो चीज तो इसको लेके चलते है यह व्याव कर वो काफी भारी यह पताने में उठापाम गदा तो ट्राइकर ते अठाने की चलो ला यह तक मैं उठा लगा यह बहारी है ऊठाने पे अपर हम दें इन दो बढ़े थे बड़ आपा को सही होग देना तुमसे नहों पाएरा और गिराना वत्रे इसके इंतर इटो खा जाना है यह कम से कम 40 किलोगा होगा जादक मुझे लग रहा है उठा के बहुत भारी है तो बनाते हैं पापाजी को वह हेल्प करेंगे अब अब ब्रवा आपकी जरूवत आगी आप जलो यहां पर जुवार ओते हुए यहां पर टेप अंदरे इसके पर निकाल नहीं है वह जा लेने चापन जाल और यह अब यह अब यह उटके आ रहे है इन्हों है सब्सक्राइब जा रहे हैं चापन लेने तो काफी एजी हो गया हमारे लिए अब इसको लेकर जाना पार्क तक पार्क थोड़ा दूर है यहां से तो इतना भारी उठाया नहीं जा रहा था तो गाड़ी में ले लिए से अब भाग के जाना पड़ेगा वो रेवा तो पहुंच की बार्क तक है अब तुम लोग अपना काम करना हम चलते हैं ठीक है ओके गाड़ी यह पर खड़ी रहेगी बिकॉस इसको लेके भी जाने वापिस पहले करते हैं चोटा वाला अन्बोक्स तो यह रही वह चीज यह चोटा और यही बड़ा इसके अंदर है तो यह है एट्रैक तो बहुत सारे लोग को पता नहीं होगा कि क्या है एट्रैक तो एक तरह का फ्लोर होता है मतलब गद्धा टाइप का जिसमें स्टंट्स करते हैं और हमें जंप मिलता काफी ज्यादा मत और वह फूलेगा पंप से पंप है इसके अंदर तो इसको खोलते अब चलो सारा कुड़ाई डबें डाल देना अब करते हैं अब करते हैं बोक्स अब भाई भूत खुशी हो रही है तो इसमें हमारी में चीज बड़ा वाला एट्रैक तो खोलते हैं इसको इसमें की था जो टूटगे है या दे डिलीवरगे में तो जूटिया होगा चलो कोई बात नहीं तो यह मैन्वल इसमें सब कुछ के बारे में का यह कैरे करने के लिए इसको काफी बड़ा बैक है इसके बाद यह है यह में चीज पंप जिसे समें हवा भरेगी तो इसके लिए चीज इलेक्टिसिटी तो यह रही सामने अब में चीज का निकालते हैं अब में चीज सबसे भारी चीज उल्टा कर दो अब निकल गया अब भाई हाट में घटका देगा इन सब को रपके साइड में अब खोलते हैं एर पंप को खोल अब करते हैं में चीज जो की है इसको खोलना इन दोनों को तो यह देखो लिटरली बहुत बड़ा है यह ओ भाई पत्थर निया नीचे नीचे ध्यान से तो यह बहुत ही बड़ा है सच्ची में मैंने इतना बड़ा एक्सपेक्ट नहीं किया था घुल जो आए वा हम तो आप करते हैं में काम इसको फुलाने का तो यह यहां से फूलता है तो आप बी आ गी आगी है आप किसा लगा बहुं अच्छा लगा लिटा तो आप भरेगी है में हम तो हवा जानी शुरू हो गी है इसके अधर हम यह बड़ा है तो फाइनली हमारे दोनों एर ट्रेक फूल चुके हैं अभाई मस जम पा रहे है कि मत कर आराम से आराम से आराम से तो तो आपका नाम क्या है क्या है तो अभी मेरा एक और फ्रेंड आ रहे है ने तो इसको मेने बुला लिया वो भी स्टंस करता है तो साथ में करेंगे मज आएगा तो इस अच्छी में बहुत ही मज आ रहा है इसमें कि उसको भी मेर को भी तो बहुत भी आगे हैं फ्रेंट फिलिप मारेंगे वाँ यह ना बात कैसा लगा बढ़ी है तेरे काम की चीज है तो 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 पता है कैसा है तो मेरे तो गुबारा है वो उचल लेकिल सभी दो दिन मज आएगा देखियो तो आप यह वाँ तो आप यह दिखा दो आप जिसने मंगवाई उसी को उसकी इंपोर्टेंस पता होती है तो और बच्ची भी आगे ह इस इस काल डी वाँ एक अरे वाँ अरे वाँ बोलासन है यह काट्वील यह पर सारे टेलेंटर बच्चे हैं तो इस नहीं भी आगया है कैसे हो अब करते है साथ में प्रैक्टिस अरे वाँ तो अभी है मारे के में सेट भी है कैसा लग आपको बहुत सही चीज आप तो गुछ तर्व तो दिखा वाँ अरे भाई भाई लुट्व अब हमें रुक रहे हों कि अटा करें तुम लोग सब्सक्राइब नियुक्त सबस्क्राइब तो ड़ी सारे चले कि सिरफ मैं और नयान है यह देखो तो हम कोई शो कि इस चीज का श्रेंट का फ्लीप सीखने का तो हम ही करेंगे और लोका लिए यह इतना इसक्त तो मेरा कफ से मन्ता मैंने मंगा लिया लास्ट वही ती तो इसमें सीख के ग्रास पर फ्लोर पर पर कर सकते हैं तो आप करेंगे रोज प्रैक्टिस और यह आया है 30 किलमेटर दूर से देख लो इस तेंट करने के लिए यह तो इस फिलाल प्रैक्टिस हो गई है और काफी ज्य अब तीन बच गए देखो चे घंटे हो गए चला सही आ तो आप इसके हवा निकालते हैं और रखते हैं वापिस और चलते गर पर कुछ खाया भी निस उबेसे बहुत भूक लगगी है यह बहुत ही भारी है यह और काफी हवा इसके निकल भी गई है बस यह देखो धिरे ध तो बैस फाइनली हो गया पैक यह पूरा जादू लग रहे है ना जूब के सामने बैच और भी समाने यह देखो यह रहा बहुत वारी है आग यह यह बहुत सही चीज है यह से लगावे तो हवा जाएगी यह से निकलेगी दोनों और यह पूरा ग्रेनिट की तरह लग रहा यह देखो सारा समान यहां भी आगया और यहां भी आगया ओ भाई चलते हैं तो फिलाल हम करें लंच ने अनुर में रोटी और दाल साथ में चाबल तो ठीक है ब्रो मिलते हैं फिर ओके बाई तो हमने घर पे कुछ दिर बाते करी और फिर मैं छोड़ा है अब ने अनको गेट पे अब उचला जाएगा बस से फिलाल बजगिया शाम के पांच और अब बस थोड़े देर में हो जाएगा अंधेरा तो इसके साथ करते हैं वीडियो को यही पे एंड बताने कैसे लगी आपको अगर अच्छे लगी हो तो डॉन फरगेट बड़ा है अब लाए लव यो बाए यह देखो यह देखो अब हाई यह कैसा आप